Hello students, myself D.K. Jha, chemistry faculty. You are most welcome on my channel Chemistry Funda. As you know that currently we are discussing about alcohol, phenol and ether with complete perspective for CBSE board examination 2024. आप लोगों को पता है कि लास्ट क्लास में, लास्ट लेक्चर में हमने आप लोगों को ईथर के बारे में बताया था, प्रिपरेशन ऑफ ईथर। उसमें मैंने एक मेथड बताया था कि ALCOHOL से कैसे बनाया जाए। सेकेंड मेथड बताया था आप लोगों को कि विलियमसन्स ईथर सिंथेसिस, इसको कैसे अप्लाई किया जाए। ठीक है, उसमें मैंने, अ, अल्काइल हैलाइड लिया था, अल्कोक्साइड लिया था और आप लोगों को बताया था कि alkyl halide must be primary, while alkoxide का जो अल्काइल होगा वो that may be secondary और tertiary. Now we are talking about कि यदि Phenol से हमें ईथर बनाना हो तो क्या करेंगे हम? कुछ नहीं करेंगे। Phenol ले लो आप, ये हमने लिया Phenol OH, हमने Phenol ले लिया। Okay, now react with NaOH, NaOH से रिएक्शन करवा दो, it will give you phenoxide ion ONA, ONA phenoxide ion दे रहा है। अच्छा, इसको हम रिएक्शन करवा देंगे अल्काइल हैलाइड XR, तो ये आपका ईथर आ गया OR, ये आपका ईथर मिल गया। तो हम Phenol से भी इस तरीके से ईथर बना सकते हैं कि फर्स्ट Phenol को हमने कन्वर्ट कर दिया Na, first phenol is converted into phenoxide ion, after that it will react with alkyl halide and it will give ether, that is called mixed ether. एक मिक्स्ड ईथर ये दे रहा है। जहां तक बात है बॉइलिंग पॉइंट की, तो ALCOHOL की बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगी in comparison to ether, ether की बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होगी in comparison to alkane. That has been already discussed in physical properties. Now we are going to discuss about chemical properties of ether. Write down. अब हम बात कर रहे हैं बच्चे chemical properties of ether, ether के केमिकल प्रॉपर्टीज के बारे में, केमिकल रिएक्शन के बारे में। तो chemical properties, chemical properties of ether, ठीक है। सबसे पहले आप ले लो आर ओ आर ईथर ले लो और इसको H C L, H B R, H A, मतलब किसी भी हाइड्रोजन हेलाइड के साथ रिएक्शन करवा दो, बहुत ही सिंपल है। तो इसको आपने एच एक्स के साथ रिएक्शन करवा दिया, As you know that halogen is more electronegative than hydrogen, halogen is more electronegative than hydrogen. अच्छा, यहां पे ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनिगेटिव है, तो आपका ये बन जाएगा R O H plus R X, मतलब ALCOHOL देगा और ALCOHOL के साथ ही अल्काइल हेलाइड भी देगा, ALCOHOL देगा और ALCOHOL के साथ ही अल्काइल हेलाइड भी देगा। लेकिन यहां पर एक और पॉइंट है कि यदि आप एच एक्स को लार्ज एक्सेस में ले लो, सपोज कर लो हमने इसमें कंडीशन लगा दिया कि आर ओ आर है हमारे पास और एच एक्स, एच एक्स हमारे पास लार्ज एक्सेस में है, लार्ज एक्सेस में है, it will give you R O H plus R X, ये देगा नॉर्मली पहले की तरह ही देगा। लेकिन जब आपको ये एक्सेस में है तो जो बचा हुआ एच एक्स है वो इससे रिएक्शन करके ये आर एक्स ही दे देगा। तो फाइनली हमें टू मोल, यदि हम एच एक्स को लार्ज एक्सेस में लेते हैं तो फाइनली हमें टू मोलिकुल अल्काइल हेलाइड ही मिलेगा। नॉर्मल कंडीशन में ALCOHOL दे रहा है और अल्काइल हेलाइड दे रहा है, एज you know that, ठीक है। आप लोगों को पता है ना कि नॉर्मली जब आप रिएक्शन करवाओगे तो ये क्या दे रहा है, ALCOHOL दे रहा है, अल्काइल हेलाइड दे रहा है। लेकिन बेटा जब तुम इसको लार्ज एक्सेस में कर दिया तो ठीक है, पहले स्टेप में ALCOHOL दिया फिर अल्काइल हेलाइड दिया, क्योंकि ये लार्ज एक्सेस में है तो जो बचा हुआ एच एक्स है वो भी इसको अल्काइल हेलाइड में कन्वर्ट कर रहा है। नोट डाउन, ठीक है। अब हम नेक्स्ट एग्जांपल यहां पे ले रहे हैं कि बेटा जैसे सपोज कर लो कि आपके पास ये बेंजीन रिंग है, ठीक है, यहां पे ओ है, यहां पे आर है। नाउ आपको एच एक्स से रिएक्शन कराना है, किससे रिएक्शन करवाना है, एच एक्स से। Apply your common sense, that is very uncommon with us. हाँ, कॉमन सेंस तो चलो कोई बात नहीं, तो del minus del plus, okay. अब तुम कॉमन सेंस लगाओ कि यहां पे ऑक्सीजन और आर के बीच में जो ब्रेक होगा उसमें निगेटिव चार्ज किसके साथ जाएगा। अब एक मैं छोटी सी बात बता रहा हूं कि यदि हम ऑक्सीजन के साथ निगेटिव चार्ज लेके जाएं तो वो क्या बन जाएगा, फिनॉक्साइड आयन। और फिनॉक्साइड आयन क्या होते हैं, रिजोनेंस स्टेबलाइज होते हैं। रिजोनेंस स्टेबलाइज होने से स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, जबकि आर पे निगेटिव चले जाने से स्टेबिलिटी घटी जाएगी। तो तुम क्या करोगे, इसका जो ब्रेकअप होगा जाहिर सी बात है कि निगेटिव इसके साथ जाएगा और पॉजिटिव इसके साथ जाएगा। क्यों? क्योंकि Phenol ग्रुप में जब ओ पर निगेटिव गया तो वो क्या बन गया, फिनॉक्साइड आयन। फिनॉक्साइड आयन क्या है, रिजोनेंस स्टेबलाइज है, है ना। तो फिनॉक्साइड आयन बनेगा तो बेटा इधर से बन गया Phenol, इधर से बन गया आर एक्स।
मतलब इधर माइनस वाला पोर्शन गया, इधर प्लस वाला। इवन कि तुम दो अनसिमेट्रिक अल्कीन भी ले लो, जैसे तुम बोलोगे कि सर आप तो सिमेट्रिक अल्कीन ले रहे हैं, अनसिमेट्रिक ले लो यार, दिक्कत क्या है। आर ओ आर डैश, और हमने इसको एच एक्स से रिएक्शन करवा दिया। अब हमें नहीं पता है कि कौन सा अल्काइल छोटा है, कौन सा अल्काइल बड़ा है, किसमें क्या होगा। अभी तो जनरलाइज्ड केस हम देख रहे हैं, तो जनरलाइज्ड कंडीशन में ये बन जाएगा आर ओ एच और आर डैश एक्स, या R dash, R dash O H और आर एक्स। सवाल उठता है कि कब, कैसे, कहां, क्या, कैसे लगाएंगे, देखेंगे अभी यहां। पहले लिख लो, मान के चल रहा हूं कि तुम लोग लिख लिए होगे। अच्छा, यहां पे मैं कई तरह की बात कर रहा हूं। तुम पूछोगे सर एच एक्स के बारे में भी कुछ बताओ। एच एक्स के बारे में क्या बताऊं? ये एच आई हो सकता है, ये एच बी आर हो सकता है, ये एच सी एल हो सकता है। तो इसमें रिएक्टिविटी का ऑर्डर जो होगा, एच आई फास्टली रिएक्ट करेगा, then H B R, then H C L. यहां पर आप लिख सकते हो order of, order of reactivity, order of reactivity, ठीक है, ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी। अब ये पूरी तरह से क्लियर नहीं हुआ। यदि तुम अनसिमेट्रिक ईथर ले रहे हो, जैसे कि आपने लिया C H three O, C H two, C H three, और now react with H I, H I क्या है, दोनों तरफ प्राइमरी है, ये भी प्राइमरी अल्काइल हैलाइड है, ये भी प्राइमरी अल्काइल हैलाइड है, बट प्राइमरी में भी ये छोटा है यार, मिथाइल ग्रुप छोटा है, तो मिथाइल ग्रुप के साथ जाएगा आई और दूसरे तरफ जाएगा C H three C H two O H. ये तो मैं ट्रिक से बता दिया, मैं मैकेनिज्म भी बता रहा हूं। मैकेनिज्म क्यों बताऊंगा? क्योंकि NCERT में मैकेनिज्म दिया हुआ है, और NCERT में मैकेनिज्म दिया हुआ है तो CBSE बोर्ड में पूछ सकता है। तो पहले तो एक रूल लिख लेते हैं कि it is the smaller alkyl group, इसको थोड़ा सा clear, if both side have primary alkyl group, primary alkyl group, यदि दोनों तरफ प्राइमरी अल्काइल ग्रुप है, then it is the smaller alkyl group, it is the smaller alkyl group with I minus goes. यदि दोनों तरफ प्राइमरी अल्काइल हैलाइड है, तो मैं इधर वाला पोर्शन नहीं दिखाई दे रहा है तो मैं थोड़ा सा बोर्ड को सिलेक्ट कर दूं। यदि दोनों तरफ प्राइमरी अल्काइल हैलाइड है, यदि दोनों तरफ प्राइमरी अल्काइल हैलाइड है तो तुम्हें करना क्या है यार कि जो छोटा सा अल्काइल ग्रुप है उसके साथ हैलाइड को ले जाओ, जो बड़ा अल्काइल ग्रुप है उसके साथ हाइड्रोजन लगा दो, तो ठीक है बन गया। लेकिन तुम बोलोगे सर कैसे, अब मैं बताने जा रहा हूं कैसे, ठीक है, तब तक नोट कर लो। अब हम इसका मैकेनिज्म देखते हैं कि यदि दोनों तरफ प्राइमरी अल्काइल ग्रुप है, एक तरफ सी एच थ्री है मिथाइल और एक तरफ इथाइल है, हमने एच आई से रिएक्शन करवा दिया, ठीक है, एच पॉजिटिव आया यहाँ पे रिएक्शन करने के लिए ऑक्सीजन के पास, ऑक्सीजन के पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, दे रहा है एच पॉजिटिव को, क्योंकि iodine del minus del plus, तो ये दे रहा है और यहां पे बन गया आयोडीन माइनस। ये रिएक्शन एच बी आर और एच आई के साथ ही पॉसिबल है। These react, this reaction takes place, this reaction takes place with H B R and H I because these are sufficiently acidic. ये एच बी आर और एच आई के साथ ही पॉसिबल है क्योंकि यही सफिशिएंटली एसिडिक है, ठीक है। अब आई माइनस है, आई माइनस क्या है कि बहुत ही बेटर न्यूक्लियोफाइल है। आई माइनस उस साइड से अटैक करना चाहेगा जिधर least substituted, least hindrance alkyl group हो, मतलब छोटा अल्काइल ग्रुप हो। तो आई माइनस आप गौर करके देख लो कि आई माइनस, मैं कलर बदल करके भी दिखा देता हूं कि आई माइनस जो है यहां पर वो least substituted site C H three पे अटैक कर रहा है, सी एच थ्री पे अटैक कर रहा है, तो यहां पे O H C H two C H three इधर से अटैक कर रहा है, तो क्या बीच का जो इंटरमीडिएट बन रहा है आई क्लोज जा रहा है सी एच थ्री का और ये इसके साथ दूर जा रहा है, तो फाइनली जो इंटरमीडिएट के बाद बन रहा है वो क्या बन रहा है, C H three I plus C H three C H two O H. तो iodide is a good nucleophile, it attacks the least substituted carbon and displaces an alcohol molecule by S N two mechanism. ये जो मैकेनिज्म है ये एस एन टू पाथ को फॉलो करता है। किस पाथ को फॉलो करता है? एस एन टू पाथ को फॉलो करता है। तो ठीक है, हमने दोनों तरफ ले लिया, C H three O C H two C H three, del minus del plus, तो डेल माइनस डेल प्लस, तो हमने एच से इसको रिएक्शन भी करवा दिया, ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज आ रहा है। उसके बाद आई माइनस जो न्यूक्लियोफाइल है वो बेटर न्यूक्लियोफाइल है, वो उस साइड से अटैक करना चाहेगा जहां पे हिंड्रेंस कम हो, छोटा सा ग्रुप हो, तो वो सी एच थ्री के साथ चला गया, तो C H three I plus C H three C H two O H. यदि आप लार्ज एक्सेस में ले लेते हो यदि आप लार्ज एक्सेस में ले लोगे तो वो C H three C H two O H भी C H three C H two I में कन्वर्ट हो जाएगा, कन्वर्ट में हो जाएगा। मैं यहीं पे लिख देता हूं, <clears throat> step 3, if H I is in large excess, यदि आप इसको लार्ज एक्सेस में ले लोगे, if H I is in large excess, तब क्या हो जाएगा, in that condition C H three C H two O H ये भी एच आई के साथ रिएक्शन करके finally C H three C H two I दे देगा, C H three C H two I दे देगा, यदि आप लार्ज एक्सेस में ले लोगे तब। ठीक है, तो इस मतलब <clears throat> यदि दोनों तरफ प्राइमरी है तो कोई इशू नहीं है। तो अब आप ट्रिक कैसे याद रखोगे, यदि मैकेनिज्म नहीं पूछा तो सिंपल ट्रिक से काम निकाल लोगे कि जिधर लिस्ट सब्सटीट्यूटेड अल्काइल है, मतलब जिधर छोटा अल्काइल ग्रुप है उसके साथ हेलाइड जाएगा, जिधर बड़ा अल्काइल ग्रुप है उसके साथ एच जाएगा प्राइमरी के केस में। हाँ, यदि प्राइमरी हो जाए टर्सरी हो जाए तो अलग बात है। अच्छा, वो हमने कर लिया। यदि एच आई लार्ज एक्सेस में है तो जैसे कि हमने पहले देखा था उस कंडीशन में ALCOHOL जो बना है वो भी हेलाइड में कन्वर्ट हो जाएगा। नोट डाउन। आगे बढ़ते हैं बच्चों, ठीक है, यहां तक हमने कर लिया। हाउएवर तुम कुछ इस टाइप से सिचुएशन ले लो कि यदि <clears throat> हमारे पास सिचुएशन हो जाए C H three C C H three C H three O C H three, however if one of the alkyl group is tertiary, यदि एक अल्काइल ग्रुप क्या हो जाए टर्सरी, मान लो ये टर्सरी है, इधर टर्सरी है, इधर प्राइमरी है, and then we react with H I, अब हम किससे रिएक्शन करवा रहे हैं, एच आई से, तब क्या हो जाएगा कि ये जो आयोडाइड माइनस है ये चला जाएगा टर्सरी के साथ, C H three C H three C H three iodine plus C H three O H. ऐसा क्यों होगा? क्योंकि इस कंडीशन में जो रिएक्शन फॉलो करेगा वो S N one path follow करेगा। अब ये पाथ फॉलो करेगा एस एन वन, कैसे? ये देखो आप, C H three C H three C H three O C H three, अब एच प्लस आया, इधर से इलेक्ट्रॉन खींच रहा है, तो इस कंडीशन में जो अगला स्टेप हो जाएगा C H three C C H three C H three positive अब plus C H three O H. अब हम इसको आई माइनस के साथ रिएक्शन करवा दें and it will give you C H three C H three C H three I. तो ये बन गया टर्सरी हेलाइड। ठीक है, तो टर्सरी के केस में कुछ इस टाइप से रिएक्शन जाएगा। तो याद रखना कि however in case of one of the alkyl group is tertiary the reaction follow S N one path. यदि दोनों तरफ के अल्काइल ग्रुप में यदि एक तरफ का अल्काइल ग्रुप टर्सरी हो तो रिएक्शन एस एन वन पाथ को फॉलो करेगा और प्रोडक्ट कुछ इस टाइप से बनेगा। हेलाइड चला जाएगा टर्सरी के साथ और एच चला जाएगा प्राइमरी वाले ग्रुप के साथ। ठीक है बच्चों, अब हम आगे देख रहे हैं ईथर के रिएक्शन में <clears throat> कि यदि हमारे पास ये सिचुएशन आ गया ओ सी एच थ्री, गौर से देखो तो इसका नाम क्या है, एनिसोल, एनिसोल, और इसको हमने रिएक्शन करवा दिया B R two in acetic acid, C H three C O O H, acetic acid. तो ये हो जाएगा आपका O C H three B R plus O C H three B R. ठीक है, ओ, अच्छा ये पैरा फॉर्म है, ये हो जाएगा मेजर, ये ऑर्थो फॉर्म है, ये हो जाएगा माइनर। पैरा फॉर्म मेजर हो जाएगा और ऑर्थो फॉर्म माइनर हो जाएगा। तो इसका नाम हो जाएगा para bromo anisole, para bromo anisole, और इसका नाम हो जाएगा ऑर्थो ब्रोमो एनिसोल। ठीक है, अब हम यहां पे देखते हैं next reaction, Friedel Craft, Friedel Craft alkylation reaction, Friedel Craft alkylation reaction. इसमें हम क्या करते हैं कि एनिसोल ले लिए ओ सी एच थ्री एंड इसको रिएक्शन करवा रहे हैं C H three C L plus anhydrous A L C L three, anhydrous A L C L three. तो ये आपको दे देगा ओ सी एच थ्री, इधर सी एच थ्री ऑर्थो पे, और फिर O C H three और यहां पे सी एच थ्री दे देगा पैरा पे, ऑर्थो पे दे दिया और पैरा पे दे दिया। ठीक है, पैरा वाला हो जाएगा मेजर और ये हो जाएगा माइनर, नाम हो जाएगा पैरामिथॉक्सीटोल्यून, पैरा मिथॉक्सी टोल्यून, और इसका नाम हो जाएगा ऑर्थो मिथॉक्सी टोल्यून। ठीक है, तो अभी हमने यहां पे रिएक्शन देख लिया, एक B R two in acetic acid, तो एक एक बी आर जा रहा है दोनों पे। और फिर हमने देखा फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन रिएक्शन में C H three C L ले लिए, anhydrous A L C L three से रिएक्शन करवा दिए, तो एक ऑर्थो पे चला गया, एक पैरा पे चला गया, तो फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन रिएक्शन। आगे यहां पे देख लो आप, Friedel Craft, Friedel Craft acylation reaction, Friedel Craft acylation reaction, O C H three, ये हो गया C H three C O C L plus anhydrous A L C L three. तो यहां पे भी आपको O C H three C O C H three अब plus O C H three C O C H three, para form है ये मेजर हो जाएगा, ऑर्थो फॉर्म है ये माइनर हो जाएगा, फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन रिएक्शन। तो अभी तक हमने देख लिया Friedel Craft alkylation, Friedel Craft acylation. ठीक है बच्चों, अब हम देखते हैं इसका लास्ट रिएक्शन जो है एनिसोल का, ये होता है इसका Nitration रिएक्शन। तो Nitration रिएक्शन में ये है हमारे पास ओ सी एच थ्री, अब आप इसको रिएक्शन करवा दो, H N O three plus H two S O four, H two S O four, तो ये ओ सी एच थ्री, यहां पर एन ओ टू ग्रुप, ये ओ सी एच थ्री, यहां पर एन ओ टू ग्रुप, तो ये हो जाएगा टू नाइट्रो, टू नाइट्रो एनिसोल, ये हो गया फोर नाइट्रो एनिसोल, ठीक है। ये हो जाएगा आपका मेजर, ये हो जाएगा आपका माइनर, ठीक है बच्चे। ये आप लोग समझ चुके। इस टाइप से ये जो आठवां लेक्चर था, इस टाइप से हमारा ALCOHOL PHENOL ETHER का पूरा थ्योरेटिकल और अभी तक का जो कुछ भी क्वेश्चन था वो मैंने कवर कर लिया। आगे हम इससे आगे देखते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू।